रियोम स्कूल ओप साइंस दोराण सामाजिक विजणान चैप्टर नंबर टू मित्रो अनू क्रमनिका मां जोईए तो चैप्टर नंबर टू दिल्ली सल्तनत तो एना वीसे आजे आपड़ा व्यास करीशू मित्रो दिल्ली सल्तनत तबे गणा अब दा बाल मित्रो इसेंबलो इसे के सल्तनत सल्तनत आवश्यब्दो सैंबला आज तो दिल्ली सल्तनत अन्य सल्तनत शूँ छे एना वीसे आपड़ा विस्तार्थी बनेशू प्राचिन काल थी जू दिल्ली भारती राजनीती मां केंदर न स्थाने रह्यू छे अत्यारे पड़ा पड़ी भारतनी राजदानी काई शे दिल्ली तो मित्रो पहला ना समय मां के हाल ना समय मां राजदानी होई जे राजनू केंदर होई ईवँ पसंद्द करवामा हावे कि आखा राज्य ने के देश नेयत, राज्य नी राज़दानी होए देश नी राज़दानी होई, तो इव राज़दानी मा थी तमाम स्थळ न वेवट करी शकाई, जैमके दिल्ली एवँ भारतनी वच्चे आवेली स्थळ शे जनादोरा उत्तर भारत माहेलू छे, परन्थू एक विस्तार आव शे। अन्ने पेला जे भारत अतु हただओ। तो दिल्ली शे उत्तर भाग मां थाई जाई से बराव उत्तर भारत जेवूबनी जाई से परन्तु दिल्ली पेलाना समय थी मांडी ने आज सुधी राज्दाणीनु क्यंदर रहे हो शुआ बार्मी सदी मा तोमर औने चोहान राजपुतो ना समय मा दिल्ली वेपार वाणी जनु एक महत्वनु केंदर आतु। दुर उत्त न राजपुतो ना समय मा दिल्ली वेपार में तोमर ना समय मा दिल्ली वेपार संय। स्टाश को सिर्ट यह काधियों प्रेदानिंट्री पांच वरेश वर्स पचाश वरर जेवों प्रतावि राजा यटलाई वर्सों वर्स वदारे तो यह समय गाला ने दिल्ली सल्टनत केवा मावेजाए अथवा ओलक। वा मावेजा आशाशको मोळबूतरी थे हैं क्याना पार्ट तूर्क अने अपगान ना पूछेत की पार्यी दिली 300 वर्ष दर्मियान, दिली सल्तन मा, दिली सल्तनत न अदर, कुल 570 सत्ता भोगवी. दिल्ली सल्तनत निंदर सवा 300 वर्ष निंदर टोटल पाच वंश वंश आतले कोई पंड एक नाम हो यह द आखला तरीके उतम नहीं यहां पेलो शे के गुलाम वंश तो गुलाम जिटला गुलाम निंदर ना राजाओ हो हो ए राजाओनो जिक्रम हो एक पहला राजा छे अब तो इनके वे वंश तो शाशकों मा पंड आरे ते वंश तरीके उलखवा मावता इवा पांच वंश हो ता जयमा गुलाम वंश खलजी वंश तुगलक वंश सयद वंश अने लदी वंश नो समावेस्ताइश दिल्ली सल्तनत नी साथे आपने आपाठ्मा वीजय नगर अना बहमनी सामराज जनो पाण अभियास करीशू। मित्रो दिल्ली सल्तनत ना शाषको निवाद करीए तो तमने में अगाव किदुएं। टोटल पाच वन्स हो ये शाषन करेलू जेमा पेलो वन्स आवेशे गुलाम वन्स। मित्रो नामनी अंदर पन खुब रहस्टियों चुपायलाशे करे गुलाम वन्स। गुलाम वन्स नो समय गालो खास महत्मनू बारसो छती बारसो नेवु आ गुलाम वन्स नो समय गालो छे। नीर ना एक विजय मेलवीने दिल्ली मा सल्तनत नी स्थापना नो पायो नाग्यो। तरा इनू बीजु यूद कोनी वच्य थयू तो याद राग जो शिहाब बुदिन गोरी अने प्रुत्वी राज्चोहाण नी वच्या रह थयू अग्यार सो बार्णो मां। बराबर कोने विजय मेलो तो के शिहाब बुदिन गोरी ने विजय मेलो। महमद घोरी ना गुलाम कुत बुदिन अईबक मामलुक वन्सनो हतो। अब आपड़े भारतना केंदर नी वाद करिये तो जे घोरी हो हता। गोरी माँ शिहाब बुदिन गोरी ये यूद करिने जीतियू। महमद घोरी ना गुलाम कुत बुदिन अईबक मामलुक वन्सनो हतो। मित्रो पहला ना राजा हो। अजी आलमा तमें जोगोचू। के भाई दाकला तरीके ये शाहब बुदिन गोरी ये भारत जीतियू। तो ये ज भारत उपरशासन करवानू हावे। जया देश मा जयरी तेनू राज़दानी संबालतो हुए। त्या थी भारत उना कपजा मावी गियू। तो भारत मा उनों कोई मानस रागी देखवे तू भारत ने संपाल। बराबर आ एवा अर्थ मां महमद घोरी भारत मां। अन महमद घोरी नो गुलाम कुत बुदिन ऐबक जे मामलूक वनस नू अतो ये आ बदू संपाले शे मातर पांच वर्स ना तेना सासन कालमा। कोना सासन कालमा कुत बुदिन ऐबक ना। मित्रो याद राग्जोजी कनफीजन न थाए के शिया बुदिन गोरी ये यूत करीने जीतियू महमद गोरी शिया बुदिन गोरी ना केवा थी भारत मां संपाला शे बदू अना महम्मद गोरी नके वाती बदू सम्बाल आशे तो कुत बुदी नेबक ना पांच वरस ना सासन कालमा तेने सत्ता न जालवी राखवानो प्रयत न केरेव हतु इस विशन बार सो दसमा पोलो रमत रमता रमता खोड़ा पर ठी पड़ी जवाने कारणे तेनू मृत्यू ठायो उतुु। कुटबुदी नेभक ना उसान बाद तेनो गुलाम अने जमाई इल्तु स्मित गादी आयो कुटबुदी नेभक नू मृत्यू थयू सेनथी मृत्यू थयू खोड़ा उपर थी पड़ी जवान कारने खोड़ा उपर शुकाम बेठा था भाई रमत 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 था महमाद गहरी नुक अथा तो यहाम कुछ फिंगिो जमाय पने तो गादी आवे शे तेने सल्तन्ट सत्तार ने सरेड़ी बनाव और बिनाव माट है जेने चार गान पण केवाइ एनी स्थापना करी दिगां इसल्ड बनाव चेहल गान पनेद इसल्ड बनाव है 40 जणानू तुर्क अमीरों दळ एनक वा चाहल गान अथवा चार गान अमीरों यह ठुले हैं परधान मंत्रि सो येनमा दल मंंत्री वो है बराबर कैबिनेट कक्षाना मंतरी ओ, राज्यकक्षाना मंतरी ओ, तो एवीज रिते, राजा ना दर्बार मां राज दर्बारी ओ पण खोता, ये ना मंतरी ओ उए, एमा अमुक रुपया वाला हो ये, पैसानो टेको आपता हो ये, अथवा बुद्धी शाली, दरेक नीकाइ लेवे दरेक नो सपोर्ट वोई एवा ने दिल्ली सल्तनस्मा मोटा बगे अमीरों शब्दवा परता आता एवा 40 तुर्क अमीरों ना दल ने शुकेवाई चेहल गान अत्वा चार गान अन आ दल नी रचना कोणे करी इलतुत मीशे तेने राजदानी नुस्थळांतर करी ने अधिलिमा राजदानी स्थापयशों लाहर मादी दिल्ली राजदानी लावे पहला मीत्रों रहाखा कीदो ए मं पाकिस्तान पन भारत नो भागतों तो लाहर पाकिस्ताननुशिटी जरा त्यार केम आपड़े दिल्ली कलकत्ता मुंबई चर्णैं एवरी ते मोटा मोटा सी अनलाशक इल्टुथमिश, इल्टुथमिश्ये लाहोर् सेक्ष करी बहुं महत्वनों प्रश्ण शे मित्रों शुन के बाई इल्तुत मिशे पोता नी उत्रादीकारी कोने जाहर करी एनी पूत्री रज्याने अब महत्वनु शामाटे करण के प्यलाना समीमाने हाल पन गणु जोवा मले शे के भारत पुरुष्प्रधान देश चे प्लस रा एनी उपर एने विश्वास नो हतो क्या राज्य संबाली शके अथ्वा येवा काबिल न इतला माटे एने सूपगलू बेरू पुत्रों ने बदाने एक बाजु मुकी ने पुत्री ने जेरे कोई पन पुत्री शाषक अथ्वास त्री शाषक नो हती त्यारे पोतानी पु पुस्तना आउसान ना थोड़ा समय बाद तेनी पुत्री रजिया सुल्ताना दिली नी गादी आवी।ений वी थेyrad और पूत्री शाषक अथ्वास तली अठिमुरू ने पुछे विवा कोई दिली नी इतियास्कार मिन्हाज ए सिराज पड़ स्विकार है छे के रजिया सुल्ताना तेना बदाज भाईयों मां सवथी काबेल अने शक्षम होती। आतियास्कार मिन्हाज भाईयों मां सवथी काबेल अने शक्षम होती। आतियास्कार मिन्हाज भाईयों मां सवथी काबेल अने शक्षम होती। आतियास्कार मिन्हाज भाईयों मां सवथी काबेल अने शक्षम होती। आतियास्कार मिन्हाज भाईयों मां सवथी काबेल अने शक्षम होती। आतियास्कार मिन्हाज भाईयों मां सवथी काबेल अने शक्षम होती। यह भी आमुक विद्रोह करता हाता। यह लिदे रजियास्टानानों शाशन नो अन्तावे। तेना आउसान पची चव वर्ष सुधी। राज्य मां अंधा दुधी चाली। अंधा दुधी नो मतलब थाए। कोई निच्चित राजा के शाशक नहीं, प्लस कोई वेवट बराबर नो चाले। बराबर अरत्यारा पड़ जो कोई मुख्यमंत्री राज्य मनो तो यह वेवट राष्टपती साशन थाए। राष्टपती चलाए। तो राष्टपती चलाए। यह साशन खूप सारु है। पड़ मुख्यमंत्री चलाए। प्रोपर यह कारिय वाही हुए। यह बराबर थाई शके नहीं। अर्ला मात्य मित्रो एनो अंता वे छे। अन्ने अना अवसान पछी चावर्श चुदी। कोई वईवट, कोई शासन बराबर चालतू नो थी। अन्धा दुन्दी चालाए। कोई आवे, कोई जाए, कोई नकी करे, कोई विखाए जाए। तुकमा बराबर कोई निच्चित शाशक नो हतो। अमीरो यह इलतुत मिष्णा पुत्र ने। यह पुत्र कोई अतो, नासुरी दिन, यह गादी ये बेसाड़। रजिया सुल्तान अन्य हटावी, अन्य इलतुत मिष्णो जे पुत्र अतो, यह नू नावतु, नासीरु दिन, यह जे अमीरो अतो, यह इना सपोट थी, यह गादी पर बेसाड़ वामायो। 21 वर्ष ना तेना सासन का अलबाद, तेनु अवसान थता, गयास सुधीन बल्बन गादी पर आवेश। मित्रों, इलतुत मिष्णा पुत्र नासुरी दिन, नासुरी दिने, 21 वरस सुधी सासन करियो। लगुब सारो सासक गणाय। यहनु अवसान थता, यहनु मृत्यु थता, पचि कोण गादी पर आवेश। गयास सुधीन बल्बन। तेने चहलगान दल्णो नास करियो। अने शासन तंत्र परती अमीरोनी पकड हलवी करिय। मित्रों तमनी यादपाव। अने चहलगान कोणे शरू करियो तो आवेश। इल्तुत मिशे। अमा सुवतु चालिस तूर्कों नुदल अतु एने चहलगान क्यावामावत। यह दल्णो नास कोणा करियो। तो पई गयास सुधीन बल्बने। अने अमीरोनी पकड हलवी करिय। अमीरोन द्वारा सपोर्ट थी राजा बने अथवा अमीरोनी लिदे विद्रो हो थाय। अथव जे अमीरोना थोड़ू गुण राजा ने अमीरोना पक्ष्मा रेवू पड़े। तो दूरकरी ना अमीरोनी पकड हलवी करिय। अथे राजा शर्वा परी बनी जाय। अना तेने राजानुस्थान फदू मजबूत बने उम्यातमने के दूज ने। कि अमीरोनो जे टेको एना रीदे राजा बने अने अना अधारे काम थाई तो ये राजा बराबन नीड़ने न लोई सके। अधारे माच बने राजा बने राजा बने वच्छों मजबूत गणा है पंड अमीरोनो जे पकड हलवी थाई तो राजा नुस्थान के उठाए मजबूत बने तो अमीरोनी पकड परन गया सु दिन बल्बन ने अगलवी कर दी बल्बन साहित्य अने कला बल्बन न तो ये साहित्य अने कला नो पोश्य कतो बल्बन जे राजा आतो गया से साहित्य अने कला ने पोशन आपतो तो मितलब साहित्य मा रस्तरावे साहित्य ने आगल वदारे कला मा रस्तरावे ने कला ने आगल वदारे तो बावीस वर्स ना तेना सासन ना थोड़ा समय बाद दिल्ली अमबर्क माँ गुलाम वन्स एक वार लखवानोंचे मित्रों अनो याद राखवानी कोशिश कर जो